नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम यादों के झरोखों में। दर्शकों, आज हम एक ऐसे शख्स से मुलाकात करेंगे जिन्हें जानवरों से बेहद प्यार है। जी हाँ, Retired Veterinary Doctor A.K. Bardhan जी से। और इन्हें जानवरों से इतना लगाव है कि रिटायर होने के बाद भी ये आज भी अपना क्लिनिक चला रहे हैं ताकि जानवरों को होने वाली बीमारियों से बचाया जा सके, उनसे उनकी रक्षा की जा सके। तो बर्धन जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
सबसे पहले तो हम आपके बारे में जानना चाहेंगे, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और पढ़ाई लिखाई आपकी कहाँ से हुई है?
मैं मेरा जन्म यहीं हुआ है पोर्ट ब्लेयर में। पिताजी वायरलेस में थे, तो उनका जब पोस्टिंग हुआ यहाँ में तो किसी को बिना बताए यहाँ आए थे, क्योंकि उस समय अंडमान का स्थिति ऐसा था कि वो काला पानी, फिर वो जारवा निकलता है, सांप खा लेता है, कई प्रवाद बहुत फैला हुआ था, तो घर से आने नहीं देना था उनको, तो चुपके से आए थे। 1948 के आस लगभग आए थे। उसके बाद यहाँ रहे, उसके बाद उनको अच्छा लगा तो अच्छा लगा तो ऐसे लगा कि उसके बाद उसको मेनलैंड जाना ही नहीं था उनको, तो यहाँ एब्जॉर्ब हो गए, डेपुटेशन में आए थे, एब्जॉर्ब हो गए।
अच्छा। हम्म हम्म।
एब्जॉर्ब होने के बाद तो फिर हमारा सब जितना भाई बहन सब यहीं पैदा हुए, कोई ननकोरी में, कोई पोर्ट ब्लेयर में, कोई और कहीं, क्योंकि फादर का ऐसा होता था उस समय पुलिस में एक समय था कि एक अचानक आके बोलेंगे आपको आज अभी जाना है, ननकोरी जाना है, तो आप उनका बैग होता था, बैग में सब कुछ लगा होता था, उसको उठाना है, आपको जाना है।
अच्छा।
वो, वो पुलिस बोर्ड भी हुआ करते थे उस समय, उसमें ले जाके छोड़ देंगे।
अच्छा।
उसके बाद आपको फैमिली लेके जाना है तो बाद में आके ले सकता है, उस समय जाना है तो जाना है। और जैसे यहाँ टाइम मिलता है दस दिन का ज्वाइनिंग टाइम, वो सब कुछ नहीं होता था।
अच्छा।
कई, मुझे कई बार याद है कि दोपहर को आते थे, जल्दी जल्दी खाना है, क्यों अभी गाड़ी आ जाएगी, शाम को जाना है, ननकोरी जाना है।
अच्छा।
तो हमारा अधिकतर बचपन ननकोरी में कटा है। ननकोरी में हम लोग जब छोटे थे तो ननकोरी मुझे याद है, हम लोग काफ़ी साल रहे, चार से पाँच साल रहे वहाँ। उसके बाद फिर पोर्ट ब्लेयर रहे।
तो आप जैसे कि वेटनरी डॉक्टर रहे, इतने साल आप कार्यरत रहे, तो वेटनरी डॉक्टर ही आपको बनना है, इसके पीछे कोई खास कारण रहा?
हाँ हाँ, खास कारण एक नहीं बहुत है, क्योंकि हम लोग बचपन में ग्रुप था हमारा, तो हम लोग क्या करते थे, उसको चिड़िया इन लोग फंदा डालते थे, तो हम लोग फंदा ढूंढते थे, फंदे में कोई फंसा है तो उसको निकालना, फिर उसको मैच बॉक्स रख के उसको धागा बांध के उसका फ्रैक्चर ठीक करना।
जी। अच्छा।
अगर वो मर जाए तो फिर वो छोटा सा गड्ढा खोद के, उस समय तो मालूम नहीं होता था ना क्रॉस किया होता है क्या, तो इतना मालूम है कि कोई डेड बॉडी को गाड़ने के बाद एक क्रॉस लगाना होता है, तो हम लोग उस डेड बॉडी को उसको गाड़ के चिड़िए को उसमें एक क्रॉस लगाते थे, माचिस की तिल्ली से क्रॉस लगा के।
हाँ, हाँ। अच्छा। माचिस की तीली से।
तो उस तरह करते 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 ऐसा हुआ। उसके बाद क्या हुआ, एक डॉगी था हमारे पास, ब्लैकी। तो मदर थोड़ा स्ट्रिक्ट थी कि इस महीने में डॉगी नहीं आना है, उसमें तो हम लोग तो उतना कुछ आइडिया भी नहीं था। इस महीने मैंने क्या भाद्र मास, इस महीने में आना नहीं है डॉगी, तो उससे पहले अगर आना है, लाना है तो लाओगे, नहीं तो नहीं लाओगे। तो हम लोग उसको उठा के लेके आए, तो एक ऐसा पिल्ला मिला जिसके सारे बदन में खुजली थी।
अच्छा।
तो उसको उठाया, उसको उठा के जब जो कर सकते थे, ये हमारे वहाँ तब से सबसे धन्वंतरी दवा होता था बूटी पत्ती का रस, उससे ठीक करना।
जी, जी।
उसके बाद हमारे यहाँ इस, इसमें समुद्र में जाना मना था, उस, उस समय मगर का प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन समुद्र में जाना मना था।
हम्म, हम्म।
तो हम लोग एक सुतली इसके गले में बांध के इसको लेके जाते थे कि नहलाना है, नहलाएंगे तो ये ठीक हो जाएगा, तो उसमें परमिशन मिल जाता था।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
तो हम लोग उसको लेके जाते थे नहलाने के, दो तीन दिन में एक बार करके, दो तीन दिन में वो करते करते वो ठीक भी हो गया।
अच्छा।
तो उसके बाद से जो इंटरेस्ट डेवलप हुआ, तो उसके बाद से तो फिर वो चलता ही गया, रुका नहीं हो।
हाँ, हाँ। तो जानवरों से एक तरह से आप जुड़ गए, आपको लगाव हो गया उस समय।
हम्म, हम्म। और उसमें और एक मेरा किस्मत अच्छा था कि जब फॉर्म भरने के समय हमने तीन बी दिया था, दिया था, यस, तीन बी, बॉम्बे, बेलगाचिया और बैंगलोर, ऑप्शन देना पड़ता था उस समय।
हम्म।
तो उन लोगों ने काट कूट के बताया सी, कोयम्बतूर।
अच्छा, हाँ।
उस समय जो मद्रास वेटनरी कॉलेज था, लेकिन उसका जो यूनिवर्सिटी था कोयम्बतूर में था, एग्रीकल्चर वो तब एक कंबाइन था।
हम्म, हम्म।
तो बोले आपको कोयम्बतूर जाना है, सी में जाना है तो जाओ, नहीं तो मत जाओ।
अच्छा।
तो हम लोग चले, मैं चला गया वहाँ, हाँ, पढ़ने के लिए।
पढ़ने के लिए।
उसके बाद जब मद्रास वेटनरी, मैं अपने आप को भाग्यशाली मानता हूँ क्योंकि वो हमें इतने केस आते हैं, इतने केस आते हैं, तब तो रोना आता था क्योंकि छुट्टी हुआ, पोंगल की छुट्टी हुई, लोग चले जाते थे, और दूसरा कोई छुट्टी हुआ, लोग उनको बस में जाना पड़ता था, दो घंटा चार घंटे में निकल जाते थे।
हम्म, हम्म। हाँ।
हमारे तो शिप आना है और सात दिन के अंदर वापस नहीं आएंगे तो ट्राइमेस्टर निकल जाएगा।
अच्छा। निकल जाएगा।
तो उस तरह करते करते मजबूरन हमको कुछ सीखना पड़ा उधर। उसके बाद जब जब डेवलप हो गया कि हम लोग जब बाहर आए, तब लगा कि हम लोग काफ़ी बेहतर हैं उन दूसरों लोगों से, जहाँ हमें केस नहीं मिलता, यहाँ काफ़ी केस मिलता था।
अच्छा, हाँ। हम्म, हम्म।
वो देखते देखते धीरे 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 इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। फिर उसके बाद आपके व्यक्तित्व पे एक छाप पड़ जाता है कि इसी को करना है बोल के। मैं अभी भी जब मुड़ के पीछे कभी सोचता हूँ कि हम लोग जब फर्स्ट टाइम कॉलेज गए थे उधर हॉस्टल में, इंग्लिश में पैदल थे हम लोग सब, जो और एक जन भी था मेरे साथ, तो हम लोग सभी इंग्लिश में पैदल थे।
जी जी।
इंग्लिश लिख लेते थे, बोलने में बहुत मुश्किल होता था।
बोल नहीं पाते थे। जी जी।
तो और हिंदी तो वहाँ लोग बोलते नहीं थे उस समय, अभी भी अभी भी बोलते हैं लेकिन उतना नहीं बोलते हैं जितना आ, मतलब बोलचाल के लिए काम में आता है उतना नहीं बोलते थे, अभी भी नहीं बोलते।
हम्म। हम्म।
तो वो लेके बहुत मुश्किल होते थे। तो करना क्या, तो ये हाथ से हम लोग वो डायग्राम बना बना के दिखाते थे क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, करते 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 फिर अंग्रेजी बोल, कॉलेज में अंग्रेजी मीडियम था तो वो बोलते बोलते सीख गए वहाँ। उसके बाद जब मेस में काम करता मेस वाला तो दूसरा बच्चा तो वहाँ का लैंग्वेज जो सीखना पड़ा तो सीखा। उसके बाद फिर अंडर ग्रेजुएट कब निकल गया पता नहीं चला, पोस्ट ग्रेजुएट निकल गया पता नहीं चला। देखते देखते समय इतना जल्दी निकला, कुछ समझ में कि आप अपने आप को बिजी रखोगे तो समय किस तरह निकलेगा आपको पता नहीं चलेगा।
निकल जाएगा।
अगर आप बोर हो गए तो एक दिन आपको सौ दिन के जैसा लगेगा।
बिल्कुल। हम्म।
अब बिजी हो तो आपको लगे इतना जल्दी एक हफ्ता निकल गया।
लगेगा।
<laughs> ऐसे
तो यहाँ पर आप अ, कौन से डिपार्टमेंट में रहे इतने सालों से?
एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल हस्बेंड्री में डिपार्टमेंट में रहा।
अच्छा। हम्म।
तो उस समय मेरे पास मैं वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम काफ़ी देखा करता था, फुट एंड माउथ डिजीज़ और वगैरह, एवियन इन्फ्लुएंजा, ये सब मैं देखा करता था।
अच्छा।
तो मेरा सौभाग्य रहा मैं कई लोगों से मिला हूँ उन दौरान, वैक्सीनेशन के दौरान, और वो कैंप करते थे हम लोग, इनको पढ़ाने जाते थे लोगों को अवेयरनेस।
अच्छा। हम्म।
तो डिगलीपुर, निकोबार सब जगह जाके करना था। तो उसमें खाली हमारा नहीं, मेडिकल डिपार्टमेंट से लोग आते थे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से लोग आते थे, कभी-कभी टीचर को बुला लेते थे, ताकि एक टीचर को आप पढ़ा लिखा के तैयार कर दोगे तो बच्चों को तैयार कर लेगा।
हाँ।
तो उस हिसाब से हम लोग करते करते तो निकल गया समय।
तो इतने सालों तक आपने कहाँ कहाँ पे काम किया और कैसा अनुभव रहा जानवरों के साथ आपका?
मेरा अनुभव अच्छा भी है, बुरा भी है, सब है, मिला जुला है।
अच्छा।
मैं सबसे पहले डॉलीगंज फार्म में रहा, उससे पहले वेटनरी हॉस्पिटल जंगली घाट, वहाँ कुछ दिन रहा, पंद्रह बीस दिन।
हम्म हम्म।
फिर एक साल के लगभग डॉलीगंज फार्म में रहा, मुर्गी फार्म है वहाँ, एक कंपोजिट फार्मिंग है। उसके बाद मैं गया कैम्बल बे। कैम्बल बे थोड़ा काफ़ी लंबा रहा वहाँ, एक चार साल के आसपास रहा। तो वहाँ में क्या था, पहले कोई बीमारी नहीं थी शुरू में, तो कुछ भैंसे, मुर्रा भैंसे, अच्छे उन्नत नस्ल के मुर्रा भैंसे, तो यहाँ से ला के वहाँ दिए गए।
अच्छा।
तो उनमें एक बीमारी लग गया था, फेशियोलोसिस, वो वो लीवर को खा लेता है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो वो गाय दूध भी देती है, शाम को अचानक गिरा मर गया।
हम्म हम्म।
तो उसको वो फेसियोलोसिस था, उसमें काफ़ी बहुत लोगों का जानवर मर गया। वो जो असल नस्ल के जो मुर्रा नस्ल के थे ख़त्म। तो मैं वहाँ उस समय ना रेडियो लगता था ना दूरदर्शन था, और छः बजे रात को नौ बजे के बाद करंट बंद हो जाता था।
हाँ।
और मलेरिया तो बहुत ज़्यादा प्रकोप था मलेरिया का। लोग चलते फिरते आते थे, लेबर जो बाहर से आते थे, कोई झारखंड से, बंगाल से, वहाँ वो बीएसएनएल वाले ले जाते थे पाइप वाइप लगवाने के लिए। तो किस तरह से सुबह खोद के, मट्टी खोद के जब जाके नहा धो के खाना खाते समय लगा कि उसको बुखार हो रहा है कुछ, खाना खाया उसने, खाना खाने के बाद उसको लगा बुखार है तो वो हॉस्पिटल गया।
हम्म हम्म।
हॉस्पिटल में ड्रिप चढ़ते चढ़ते दूसरे दिन उसका डेथ हो गया। बाद में मालूम चला उसको फैल्सीपरम था।
अच्छा।
तो इतना फास्ट एक्ट करता था।
हम्म।
वहाँ में मैकॉक एक तरह का बंदर होता है, काफ़ी बड़ा होता है, वो दाढ़ी जैसे रहेगा, तो वो वो केकड़ा उकड़ा खाते हैं, तो एक साइकिल है उधर। तो वहाँ में इतना बीमारी इस, इस तरह का था बीमारी, तो लोग बहुत लेप्टोस्पायरा बहुत कुछ होता था वहाँ। तो जानवर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हमको यही दिया फेशियोला।
अच्छा।
तो मैं क्या करता था, वो सैंपल टेस्ट करता था बैठे बैठे, करना क्या है, तो सैंपल टेस्ट करते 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 उसके बाद फिर उसका आर्टिकल लिखना शुरू किया कि इतना सैंपल टेस्ट किया, इतना सैंपल में कितना फेशियोला मिला और कौन से महीने में ज़्यादा मिला, कौन से महीने में कम मिला, उसका रीज़न क्या था।
हम्म हम्म। हाँ।
तो उस तरह करके दिया। तो एक कार्य के डायरेक्टर थे, परिचित थे, फिर हमारे डायरेक्टर भी बने। वो बोला कर क्या रहे हो, इस तरह का information रख के बैठे हो। मैं बोला मुझको आर्टिकल लिखना <laughs> नहीं आता है। बोले मुझको दे, मैं छाप के देता हूँ।
अच्छा।
हाँ, तो उसने वो दो चार आर्टिकल उसी में से बना के दिए, शॉर्ट नोट्स बनाए, फिर आर्टिकल्स बनाए। तो उसके बाद फिर वो आर्टिकल लिखने का थोड़ा चस्का चढ़ा। तो इस तरह करके मतलब जो फील्ड में एक इंटरेस्ट आता था उसी में घुस जाता था।
बर्धन जी, हमने सुना है ये जो डॉगीज़ के लिए फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन होता है, इसकी शुरुआत भी आप ही ने की थी, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
तो मैं वही बोल रहा हूँ, ये मुझ पर थोपा गया था। ऐसे हुआ कि उस समय म्यूनिसिपल में ये इनको कंट्रोल करना पड़ता था, ये जो आबादी, एक्स्ट्रा आबादी, तो ये कोई काट लेता है, किसी को काट लिया, कोई कंप्लेन कर दिया, ठीक है।
अच्छा। हाँ।
तो यहाँ में तो कुत्ता काटा वाला उतना केस नहीं था, फिर भी वो आ, लोग करते हैं, यहाँ पखाना करके चला गया, यहाँ कुछ लेके चल, वो कचड़े के डब्बे से उठा के फैलाता, गंदगी फैलाता।
हम्म हम्म।
तो इन लोग क्या करते थे, एक पॉइजन है, उनको मालूम है, मैं नहीं बताऊंगा नाम, वो वो मीट में मिला मिला के देते थे, और वो एक 10-15 मिनट में इतना पैथेटिक डेथ होता था, बहुत दर्दनाक डेथ होता था।
जी जी। हम्म हम्म। अच्छा।
कुत्ता बचने के लिए कोशिश करता था, आंख से आंसू निकल रहा है, बदन मुड़ रहा है और मुंह से थूक निकल रहा है, ठीक है। और वो आदमी की तरफ देख के मतलब कुछ मदद करो।
हाँ हाँ।
तो वो बहुत बुरा लगता था उसका। बच्चे लोग आते थे, रोते थे, मेरा हाथ पकड़ के अंकल कुछ करो, आप वेटनरी में कुछ करो।
हम्म। अच्छा।
उसमें एक दो बचा भी, लेकिन अगर आप थोड़ा भी देर हो जाएगा आप कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, इतना डेडली पॉइजन है।
हम्म हम्म। नहीं बचा पाते।
तो फिर वो मेनलैंड में इसके लिए कई जो एनजीओ लोग ने कोर्ट में गए, वो कोर्ट में जाके फिर उनसे ऑर्डर निकला, बाकायदा ऑर्डर निकला कि भाई इस तरह मारा नहीं जाना चाहिए।
नहीं जाना चाहिए।
तो फिर क्या करना चाहिए? तो एबीसी, एनिमल बर्थ कंट्रोल, जो आप फैमिली प्लानिंग बोल रहे हैं उसको एबीसी बोलते हैं, एनिमल बर्थ कंट्रोल करना।
हम्म हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
तो कौन करेगा? तो ये आदमी ज़्यादा बात करते, इसी को दे दो।
अच्छा, आपको?
तो नेचुरल।
हाँ।
तो उसने मुझको, मेरे साथ और भी थे, और भी एक दो डॉक्टर थे, उन लोगों के साथ मिलके मैंने हमने शुरू किया शुरू में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और उसमें क्या होता था, तब वो, वो जो धागा बांधते हैं कैटगट, वो ठीक से मिलता नहीं था, एनेस्थीसिया एनेस्थीसिया ठीक से नहीं मिलता था।
हम्म हम्म।
फिर वो धीरे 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 स्ट्रीमलाइन हुआ। फिर हम लोग गोलघर में ही करते थे। गोलघर वो हॉस्पिटल जो वो असल में गोलघर एरिया है, गोलघर हॉस्पिटल जंगली घाट, हाँ जंगली घाट हॉस्पिटल।
हम्म। जंगली घाट, हाँ।
उसमें क्या करते हैं हम लोग हफ्ते में दो बार करते थे, और मैं था और भी एक दो डॉक्टर थे, तो दो टेबल था, हम लोग, मैं आठ दस किया, वो आठ दस किया, सोलह, तो इस तरह करके हफ्ते में बत्तीस से चालीस, तो इस तरह करके करते करते काफ़ी आबादी कंट्रोल हो गया।
हम्म। कंट्रोल हो गई।
क्योंकि अगर ना आप एक पेयर को आप ऐसे छोड़ दो एक आठ दस साल के लिए, तो पचास साठ हजार बच्चा तो बना ही लेता वो उसका फैमिली।
पचास से साठ हजार।
हाँ हाँ, क्योंकि आप वो दस महीने दस महीने में अडल्ट हो जाता है, ठीक है, दस महीने में अडल्ट हो जाता है तो फर्स्ट बैच का बच्चा दस महीने में अडल्ट हो गया, ठीक है।
जी। हम्म हम्म।
एक आठ बच्चा रखिए, वो गाड़ी के नीचे आया जो भी है, नहीं तो एक छः सात बच्चा रखिए, पांच ही बच्चा रखिए, ठीक है।
हाँ। हम्म हम्म।
और ये पांच बच्चे के दौरान ये जो दस महीने में ये भी पांच पांच बार बच्चा दिया होगा, ठीक है, तो ये पचास हो गया।
बिल्कुल।
इसके बाद ये पचास और ये ये जो पांच है पचपन, ये फिर देंगे।
हम्म।
तो आप उस तरह करके जब कैलकुलेट करेंगे तब वो ये रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड है।
हाँ। हम्म हम्म।
बिल्ली ज़्यादा करते हैं और डॉगी में कम हो जाता है, क्योंकि वो डॉगी वो गाड़ी के नीचे इधर उधर आके मारना किसी कीड़ा लग जाता है, तो उस तरह करके।
अच्छा।
तो उसके बाद शुरू हुआ। अभी तो एक यूनिट बना हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का तरह आप एक बना के रखा है म्यूनिसिपल के साथ, वेटनरी के साथ और एक एनजीओ के साथ।
जी।
तो एनजीओ का काम किया है वो ऑपरेट करेगा, म्यूनिसिपैलिटी का काम किया वो पकड़ के ला के देगा और वहीं छोड़ेगा। ये सिस्टमेटिक है।
हम्म हम्म।
जैसे आपके एरिया जंगली घाट है और हैडो है, तो आप कैसे कहाँ किसको छोड़ोगे?
हम्म।
तो जंगली घाट वाला जो डॉगी पकड़ेगा उसका कोई एक रिबन बांधेंगे उसके गले में, कोई कलर वाला रिबन, तो उसमें रजिस्टर में लिखेगा जंगली घाट ब्लू रिबन इतना, हाँ हैडो पिंक रिबन इतना।
अच्छा, कलर का। हाँ। ओके।
वो फिर वहाँ में एक डॉक्टर आएगा, उसको हैंड ओवर करना पड़ेगा। वो हैंड ओवर करने के बाद ऑपरेट करेंगे। इसमें कई होता है, किसी का लंगड़ा लूला हो जाता है, क्या किसी को और कुछ बीमारी होता है तो उसको ऑपरेट नहीं करता, अलग रख के पहले उसको ट्रीट करते हैं, उसके बाद ऑपरेट करते हैं। ऑपरेट करने के बाद फिर रजिस्टर के हिसाब से वहाँ जाके छोड़ना पड़ता है।
अच्छा।
और इन दौरान जो एक छः सात दिन का होता है, इनको खाना खिलाने का पड़ता है, तो ये भी म्यूनिसिपैलिटी बहन।
हम्म।
तो, तो इस तरह तीन डिपार्टमेंट में से दवा देते हैं, और डिपार्टमेंट में दवा नहीं होगा तो फिर एनजीओ को बियर करना पड़ता है।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये सारे मिल के अभी एक सिस्टमिक चल रहा है, सिस्टमेटिक हिसाब से चल रहा है। तो अभी आप देखेंगे तो उतना नहीं है, लेकिन बीच बीच में फिर बढ़ जाता है, वो बंद हो जाता है, दवा नहीं आता है।
उतना नहीं है, हाँ। हम्म।
तो दवा नहीं आने से तब फिर वो आप बेहोश तो क्रुएल्टी नहीं कर सकते आप।
अच्छा अच्छा।
वो तो पूरा जनरल मेल में उतना नहीं है, मेल में आप लोकल दे के भी कर सकते हो।
हम्म हम्म।
फीमेल में जनरल एनेस्थीसिया देना पड़ता है जब तक पूरा बेहोश नहीं होगा, और बेहोश पूरा नहीं होगा तो बॉडी रिलैक्स नहीं होगा, उसका ट्यूब निकालना पड़ता है।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
आदमियों में क्या होता है, खाली ट्यूब काट के छोड़ देता है।
अच्छा।
हमारे यहाँ में हम लोग ट्यूब निकालते हैं, यूट्रस निकालते हैं, ओवरी जो होता है जिसे हार्मोन निकाल, उसको भी निकाल देते हैं।
अच्छा।
तो पूरा का पूरा निकाल के तो उसके बाद क्या होता है, इनका जो लॉन्जिविटी है, लाइफ बढ़ जाता है।
हम्म। अच्छा।
और अगर लड़का होगा, मारपीट करेगा, इधर जाके काट के आएगा, उधर जाके, उसके बाद जैसा ही ऑपरेट हो जाता है वो थोड़ा डोसाइल हो जाता है, अच्छा रहता है।
हम्म हम्म। अच्छा।
और वो लोग क्या करते हैं, लोग का कंसेप्ट ऐसा है कि मैं इसको पकड़ता हूँ, पकड़ के ठीक है यहाँ है तो मैं दूसरा जगह छोड़ दूँ, ये हवा के जैसे, हवा यहाँ से निकाल दूसरा हवा वहाँ आ जाएगा, ठीक है, आपने निकाल के दूसरा जगह दे दिया।
हम्म। हम्म हम्म।
बीच में मैं मीटिंग अटेंड करने जाता था, वहाँ कई लोगों का, कई अफसर आते थे, उनका आइडिया होता था, कोई अनजान आइलैंड में ले जाकर छोड़ दो। आप अनजान आइलैंड में जाके छोड़ दोगे, वहाँ का क्या होगा?
वहाँ का क्या होगा?
भूख लगेगा उसको, भूख तो लगेगा, वो केकड़ा खाएगा, फिर चिड़िया खाएगा, कछुआ खाएगा, जो मिलेगा खाएगा, उसके बाद आपस में काटा काटी शुरू करेगा।
हम्म। हम्म। हाँ।
यहाँ में क्या, आप ऑपरेट करके छोड़ दोगे तो बाकी आएगा नहीं, दूसरे को आने नहीं देंगे।
हम्म। अच्छा।
आप अपने गले में देखिए चार आवारा कुत्ता होगा ऑपरेट किया हुआ, वो दूसरे किसी को नहीं आने देगा, लेकिन आपको आने देगा वो।
अच्छा।
तो ये एक हम्म हम्म इनका इनका दिमाग बहुत ज़्यादा है तो इनमें कुछ तो ऐसा चीज़ है, लेकिन ये दूसरे जानवरों के से अब आप बोलते हैं ना वफादार होते हैं, ईमानदार होते हैं।
इतनी अंडरस्टैंडिंग होती है उनमें। हम्म हम्म। हम्म। हाँ, कहते हैं कुत्ता सबसे ज्यादा वफादार होता है।
नहीं है, कुत्ता भी है, घोड़ा भी है, सभी जानवर कुछ ना कुछ करते हैं, लेकिन डॉगी का इनका जो इंट्यूशन होता है ना थोड़ा ज़्यादा होता है। अगर आपके पास कोई पेट है, आप ऑफिस से पाँच बजे घर आते हो और उस दिन लेट आ रहे हो, तो वो गेट के पास नहीं आएगा उस दिन।
अच्छा। हम्म। हम्म।
आप देखिए, घर से पूछ के देखिए, घर में जैसे आप आने के उस समय उनको पता चल जाता है कि आ रहा है वो, वो गेट के पास आके आपको welcome करने के लिए गेट के पास खड़ा रहेगा। तो ये जो चीज़ें हैं ना, उनका बोलते हैं काफ़ी दूर तक इनका जो ऑल्फैक्टरी लोब होता है, नाक थोड़ा लंबा होता है, दूर से सूंघ लेता है।
हम्म हम्म।
तो इनको क्या पहले से जैसे उनका जो फेवरेट होता है आता है, कोई बच्चे लोग स्कूल से जाते हैं, मेरा ही एक पहले डॉगी था, वो जैसे एक एक बच्चा आएगा उसको मालूम था, वो सब जाएगा उसको रिसीव करके लेके आएगा, और जब बच्चा स्कूल जाएगा उसको रास्ते तक पहुंचा के आएगा। हम बोला आज के दिन में इतना निस्वार्थ सेवा कौन करता है। तो मैं दो चार दिन अच्छी तरह से देखा तो बच्चे लोग क्या करते हैं, जब ये बच जाए डॉगी जाके वहाँ छोड़ के आता है, फिर जब तीन बजे जब वहाँ से लेके घर आता है उनको बिस्कुट मिलता है।
अच्छा।
तो एक तो बिस्किट है, प्लस उसका इंटरेस्ट है कि मैंने काम किया, मैं उनको वहाँ तक पहुँचाया।
हाँ। हम्म।
तो ये इस तरह का डॉगी में एक स्पेशल है ये।
जी जी जी। हम्म हम्म।
और बाकी में तो इवन गाय रिस्पॉन्ड करती है, सारा जानवर रिस्पॉन्ड करता है, घोड़ा बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्ड करता है।
अच्छा, तो बर्धन जी, जो लोग घरों में पेट्स पालते हैं उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
हम्म। देखिए कौन सा पेट है, उसका ज़रूरत क्या है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अभी जो गर्मी इतना है, इन लोग क्या करते हैं गर्मी में लेके निकलते हैं, नहीं टॉमी भी जाएगा मार्केटिंग में, ठीक है।
अच्छा। हाँ।
अब मार्केटिंग में लेके मॉल में तो आप जा नहीं सकते, यहाँ वैसे मॉल है भी नहीं उतना बड़ा कोई, तो इन लोग क्या करें गाड़ी में लेके चलते हैं, एसी चला के रखते हैं, या तो फिर इतना कांच खोल दिया, खोल के गाड़ी में डॉगी को छोड़ दिया, शॉपिंग करने चलेगा।
हम्म। हम्म। जी।
और आपको मालूम है शॉपिंग ऐसा बीमारी है, तो एक बार घुसने के बाद उसको याद नहीं रहता क्या करना, लंच भी नहीं होता है कभी कभी शॉपिंग के चक्कर में।
हम्म। हम्म हम्म।
जब आके देखते हैं या तो कुत्ता मरा हुआ होता है या तो मरने के कगार पे होता है।
हम्म।
उनको इतना मालूम नहीं होता कि गाड़ी में इतना ज़्यादा हीट हो जाता है।
हाँ बिल्कुल।
तो गर्मी में ना लेके निकले, पानी का प्रबंध करे, और धूप में ज़्यादा नहीं, धूप में देखिए नेचर में जिन लोग घूमते हैं उन लोग धूप में नहीं निकलेंगे, आप देखते रहिए, भगाइए वापस आ जाएगा वो गाड़ी के नीचे।
हम्म हम्म।
हाँ, और एक चीज़ है, जब आप गाड़ी स्टार्ट कर रहे हो कहीं भी गर्मी में गाड़ी रखी हुई है, कांच ऊँच खोल देंगे वो तो आपको गर्मी लगेगी, कांच खोल दोगे।
जी।
उसके बाद स्टार्ट करके थोड़ी देर रुक के धीरे धीरे चलिए, कि हो सकता है आपके गाड़ी के नीचे दो चार कुत्ते सोए हो शेल्टर के लिए, उसका ख्याल रखना पड़ता है, ठीक है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
और इस समय टिक्स बहुत आता है, वो चिचड़ी बोलते हैं, किलनी बोलते हैं, यहाँ लोकल में किलनी बोलते हैं, ये बहुत ज़्यादा होता है।
हाँ, हाँ। जी, जी, जी। जी। हम्म हम्म।
इसमें एक बूंद खून पी गया तो कोई महाभारत अशुद्ध नहीं होता। बोलता कि दो बूंद तो खून पिया, क्या होता है उसको?
हम्म। हम्म।
दो बूंद खून के साथ साथ बीमारी छोड़ता है बॉडी में।
अच्छा।
वो बॉडी लीवर खराब करता है, वो बॉडी खाना, वो खाना पीना छोड़ देगा, पीला पेशाब, कई तरह का आ, उसमें सिम्टम्स आएगा और उसके बाद डेथ हो जाएगा।
हम्म।
तो इसलिए हम लोग उसका खाली वो नहीं, वो ह्यूमन में भी आ सकता है, आदमियों में भी आ सकता है।
आ सकता है। जी, जी।
तो ये क्या एक माध्यम बन जाता है कि ये है इसलिए डॉगी इसमें किलनी आ रहा है, किलनी कहीं भी हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म।
और वो जाके कहाँ में, जैसे आप लोग पॉटेड प्लांट लगाते हैं, पॉटेड प्लांट के नीचे हम लोग पानी देते हैं पेड़ में, तो मॉइस्चर होता है, पानी नमी होगा, नमी के नीचे और वो गर्मी भी होगा, तो नमी और गर्मी इनको बचा, वो जो अंडा है ज़्यादा फूटता है और उसके बाद फिर बच्चे ही बच्चे आते हैं।
हम्म हम्म। जी, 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 जी। हाँ। तो हमारे जो द्वीप समूह में ज़्यादातर जानवरों को कौन सी बीमारियां देखी गई हैं?
नहीं, टिक्स पैरासाइट, यहाँ जो परजीवी बोलते हैं, परजीवी बीमारी एक सत्तर से अस्सी, मेरा जो अनुभव है सत्तर से अस्सी परसेंट परजीवी है।
जी। हम्म।
कई बीमारी यहाँ नहीं थे, जैसे पार्वो वायरल आपने सुना होगा, ये अभी भी फिर डॉगी में आता है, उसमें वॉमिट होता है, उल्टियाँ आती है, दस्त होता है, ठीक है। उसके बाद दो तरह का होता है, एक तो नर्व में जाके अटैक कर लेता है और एक तो ऐसे ही ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी वाला कभी कभी बच जाता है, वैक्सीन करना पड़ता है।
हम्म हम्म।
डिस्टेम्पर एक है, ये सारा हम लोगों ने मंगवाया है वहाँ से।
अच्छा।
अभी अभी आपने सुना होगा कई बिल्लियाँ मर गई, कई बिल्लियाँ, और उसमें कोई ट्रीटमेंट नहीं है उसका। वो क्या है, वो लेके आते हैं लोग वहाँ, या तो गलत सर्टिफिकेट लेके आता है, या तो वो बोल देते हैं कि मैंने वैक्सीन करा दिया, एक जीरोक्स पेपर दिखा देता है, वो लेके आ जाते हैं यहाँ में। अगर क्या होता है, कई बार बीमारी अंदर रहती है,
हम्म हम्म।
जैसे वो एनवायरनमेंट चेंज हुआ, अलग हो गया, खान पान अलग हो गया, स्ट्रेस आया, तो वो जो बीमारी अंदर है वो बाहर आता, ठीक है। तो उस तरह का, तो यहाँ में जो बिल्लियाँ मरी उसी तरह, तो मैं खबर लेते लेते मुझे मालूम चला कि किसी के पास किसी ने मंगवाया था, डेथ हो गया, तो उसने क्या किया, क्या करना चाहिए, इसको गाड़ देना चाहिए, गड्ढा करके दफना दीजिए, चूना डाल दीजिए, चूना डाल के उसको दफना दीजिए और ऊपर पत्थर उत्थर रख लीजिए, एक पेड़ लगा दीजिए, पत्थर उत्थर रख रहे हैं तो दूसरा कुत्ता आके खोदेगा नहीं।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो वो क्या हुआ, मरने के बाद उसने वो पेपर में लपेट के डस्टबिन में फेंक दिया।
ओहो।
एक बार डस्टबिन में गिरेगा तो कौवे हैं, वो एरियल आपको फैलाएगा।
बिल्कुल।
कई लोग आके बात करते हैं, सर बिल्ली तो बाहर जाती नहीं, कैसे उसको बीमारी लग गई।
इन सब चीज़ों का ध्यान देना चाहिए।
हाँ तो आपको ये वायरस आ कहाँ से रहा है?
हम्म।
आप बाहर नहीं जा रहे हो, कुछ वायरस तो हवा में फैलता है, तो आप ये तो नहीं बोल सकते कि बिल्ली बाहर नहीं गई, हवा तो आ रहा है घर में।
जी जी जी।
हमारे चप्पल चप्पल के नीचे लगा होता है, चप्पल के नीचे लगा तो हम तो चलते चल के निकल गए, तो वहाँ चप बैठे जहाँ वायरस होगा, डॉगी वहाँ बैठेगा या बिल्ली वहाँ बैठेगा और वो अपना आप चाट के साफ करता है,
हम्म। हम्म हम्म।
तो मुंह से ही चाटेंगे, मुंह में ही वायरस जाएगा उसके बाद। तो इस
हमारे द्वीप समूह में क्या ऐसी कोई जगह है जैसे लोग कभी-कभी बाहर जाते हैं तो उनकी एक समस्या हो जाती है पेट्स को रखने का?
हाँ, हॉस्टल जैसे, पेट हॉस्टल जैसे, यहाँ यहाँ तक जहाँ तक मैंने देखा एक दो एक एक बहुत अच्छा प्रयास था, लेकिन वो चला नहीं ठीक से।
जी। जी।
एक अभी बर्मानाला में किसी ने एक बनाया है, तो उसमें भी इस तरह है, लेकिन उसमें क्या बहुत प्रॉब्लम रहता है।
अच्छा।
इसमें अगर लोगों को दे के जाए, ये वो क्या करते हैं, इन लोग बना के रखे हैं वहाँ में खेलने के लिए, लेकिन जैसे ओनर निकल जाता है, उसका असली मालिक निकल जाता है, तो उसको अकेलापन महसूस होता है कि मुझे छोड़ के चला गया, तो कुछ दिन उसको सेट होने में टाइम लगता है।
जी जी। हम्म। टाइम लगता है।
तो अगर वहाँ का जो फ्रेंडली डॉग है फाइन, अगर फ्रेंडली, कभी कभी एग्रेसिव डॉग होते हैं, चिड़चिड़ा, कोई छूना नहीं, खाली वही छूना है, मालिक ही छूना है, तो उस समय उस तरह के डॉग को हैंडल करना मुश्किल होता है।
हम्म। मुश्किल हो जाता है।
तो आप मुझको देखे तो निकल गए, अब मैं खिलाऊंगा कैसे उसको, मैं खाना तो वो कर रहा है, तो आप क्या करोगे?
हम्म हम्म। अच्छा।
तो उस समय थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन वो भूख लगेगा तो खाएगा, या तो कभी कभी तो ये इतना वजन कम हो जाता है, ये दस दिन पंद्रह दिन के बाद जब आते हैं टिक्स लग जाता है, टिक्स निकालने नहीं देता है, उसको टिक्स के लिए दवा देना पड़ता है, या तो इंजेक्शन देना पड़ता है, या तो नहलाना पड़ता है।
हम्म हम्म। हाँ।
वो तीनों आप नज़दीक ही नहीं जा पाओगे तो क्या करोगे?
हम्म हम्म। तो ऐसे में समस्या थोड़ी सी होती है।
सो ये ये एक समस्या बहुत बड़ा सम, बहुत बड़ी समस्या है यार।
बड़ा है जी। तो बर्धन जी, जैसे कि अभी हमने देखा कि मानसून का मौसम शुरू हो चुका है, कुछ दिन पहले हम गर्मी से इतने जूझ रहे थे, तो अभी का जो मौसम है वो ठंडा गर्म सा हो गया है, तो इस समय किसी तरह की कोई खास ध्यान रखना पड़ता है?
हाँ हाँ, देखिए गर्मी में भी जो प्रॉब्लम होता है, बारिश में भी वही प्रॉब्लम होता है। गर्मी में क्या प्रॉब्लम होता है, आपको पानी नहीं मिल रहा है पीने के लिए, आप गंदा पानी पियोगे, मैं आप मतलब <laughs> जानवर, ठीक है, तो गंदा पानी पिएगा, तो गंदा पानी पिएगा तो उसमें पचास बीमारी उसी के साथ लेके जाएगा।
हम्म। हाँ, जानवरों की बात कर रहे हैं।
बारिश में क्या होता है, इतना ज़्यादा बारिश बहता है कि सारा जगह का कचरा धुल के फिर वही जगह जमा होता है और पानी वही जाके पीते हैं, तो इन्फेक्शन ज़्यादा होता है। लेकिन गर्मी में क्या है, टिक्स वो जो बोला था उनका ब्रीडिंग बहुत ज़्यादा होता है, इसमें भी दस्त हो सकता है, ये गंदा पानी से ही होता है, दोनों गंदा पानी, पानी का असर है, एक तो पानी होता नहीं है और एक में ज़्यादा होता है लेकिन गंदा पानी होता है।
हम्म। अच्छा, जो पानी का ज्यादा। हम्म। हम्म।
अब उनको तो फिल्टर नहीं है कि मैं गिलास में लगा के पीऊँगा, वो जहाँ जाके जहाँ रुकेगा पानी, और यहाँ में पहाड़ी इलाका है, तो जहाँ जितना भी गंदगी इधर उधर का होगा, नाला ओवरफ्लो होगा, वो सारा कोई जगह जगह जमा होगा, तो जानवर वहीं से पानी पियेंगे, गाय पियेंगे।
जी जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये ये जो है, और वो जो अगर बड़ा जानवर के बारे में सोचते हैं तो घास घास एक खाना एक समस्या है। आजकल तो डॉगी जो पालते हैं उनको पैकेट फूड आता है तो उसमें ज़्यादा तकलीफ नहीं होता।
पैकेट फूड आ गया। हम्म। हाँ।
तो नहीं है यहाँ नहीं है तो मंगा लो, लेकिन उसमें भी इनका क्या, इनका चॉइस होता है कि ये खाना है या नहीं खाना है, स्मेल, और उसको पसंद नहीं है तो नहीं खाएंगे उसको।
हम्म। हाँ।
तो सब मिला जुला के समस्या है, लेकिन आप जब प्यार करते हो उतना समस्या का तो उतना तो बलिदान कर ही सकते
जी। कर ही सकते हैं। तो बर्धन जी, Veterinary Doctor होने के नाते चलते चलते इस कार्यक्रम के माध्यम से क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
अगर आप पेट पालते हैं तो उसको एक अलग से इज्जत दीजिए, उसको अपना मेंबर सोच के रखिए। बहुत जन खिलाते हैं खाना बाहर ले जाके, मैं देखा हूँ पचास पचास रोटियां बना के वो लेके जा रहे हैं। और ये जो बंद हुआ था अभी, जो लॉकडाउन हुआ था, उसमें कई लोग जाके फिर वो थोड़ा सा समय मिलता है जब छूट मिलती थी, तो मैं एक, एक जन जा रहा था जल्दी जल्दी में, मुझसे दवा लेने आया, तो मैं बोला थोड़ा थोड़ा जल्दी दीजिए सर, ये पाँच बजे के अंदर जाना है इधर आ जाना। क्यों, कौन सा अभी मीटिंग अटेंड करना है तुमको? तो बोले नहीं सर रोटी देना है। रोटी पचास रोटी बना के रखा है। बोला नहीं सर मैं कल भी नहीं जा पाया था, तो वो उन लोग भूखे होंगे। तो उस तरह के लोग भी, तो आप अगर घर में पालते हैं या थोड़ा पानी रख दीजिए कोई जगह छत उत पे, तो लेकिन पानी रखेंगे तो आप बोलेंगे वो डॉक्टर बोला था पानी रखो, पानी पिएगा तो चिड़िया आशीर्वाद देगी, सब ठीक है। फिर वो मलेरिया वाले आके बोलेंगे कि तुमने पानी रखा इसमें लार्वा हुआ इसीलिए मलेरिया हुआ बोल के। आप रख के छोड़ नहीं सकते।
हम्म।
आप अगर रखोगे तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। वो हर तीसरा दिन चौथा दिन पानी चेंज करना है, लार्वा ना हो वो देखना है। और पानी सबसे बड़ी समस्या है। यहाँ लोगों को तीन तीन दिन के बाद पानी मिलता है, तो वहाँ में तो वो किससे जाके पानी पूछे, तो उनके लिए पानी, जैसे मैं वो जो तेल का कैन आता है ना, उसको काट के उसे पानी डाल के लटका के रखा हूँ, कोई जगह रखा हूँ, तो उन लोग आके पानी पी के चले जाते हैं वहाँ से।
जी जी जी। हम्म हम्म। अच्छा।
एक दो दिन में ऐसी खाली हो जाता है, नहीं तो फिर हम लोग चेंज कर देते हैं।
चेंज कर देते हैं।
तो आप कुछ भी करो तो किसी के ऊपर एकदम नहीं छोड़ सकते कि उसने कहा तो मैं कर दूंगा।
हम्म।
अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जानवर पालो, जानवर आपको प्यार देगा, टेंशन आपका ही कम करेगा वो। तो वो ऐसा नहीं हो कि, कि आपके, अच्छा कोई कोई ऐसा पाल लेता है कि वो बगल वाले को टेंशन देता है, तो वो भी नहीं होना चाहिए। तो आप अगर पालोगे तो जिम्मेवारी आपकी है, आप उसको पालो, ठीक से पालो, उसका देख रेख करो।
जी।
और सबसे बड़ी बात है अभी वैक्सीनेशन, टीकाकरण।
हम्म।
अगर आप टीकाकरण ठीक से करोगे तो टीका होने के बाद भी कभी कभी बीमारी होती है, लेकिन फिर भी आप सोचो 80 टू 90 परसेंट आप बचा सकते हो उसको।
जी। बचा सकते हैं।
तो बस इतना इतना बहुत है। और अगर जब बाहर से आप लाओगे, मैं तो बोलता हूँ जो यहाँ पड़े हुए हैं आप उसी को देखभाल कर लो ना, उसी को नहला धुला के साफ कर लो ना, तो बाहर से लाने का ज़रूरत नहीं।
हाँ।
नहीं मेरी इच्छा है बाहर से लाऊं तो लाइए, लाते समय ख्याल से लाइए कि वहाँ वैक्सीनेटेड है कि नहीं।
जी।
वो जो बेच रहा है, बेचने वाला सब कुछ बोलेगा, आप थोड़ा चेक करके लेके आओ वो ठीक है कि नहीं।
हम्म।
यहाँ में चेन्नई में है, कलकत्ता में स्ट्रीट है, वहाँ में कई तरह के छोटे छोटे पिंजरे में डाल के रखते हैं, वहाँ से ना लाए तो ठीक है।
जी। हम्म। अच्छा, तो बर्धन जी, आपने इस कार्यक्रम के लिए समय दिया, हम सब की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, थैंक यू.
तो दर्शकों, फिर मिलेंगे अगले कार्यक्रम में एक नए अतिथि के साथ। अब चाहेंगे इस कार्यक्रम से इजाज़त। नमस्कार।